तो दोस्तों देखते हैं सर्कल का पहला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन क्या है, area of rectangle and the area of circle are equal. ठीक है, एरिया क्या है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल है दोस्तों, एरिया ऑफ रेक्टेंगल इक्वल है एरिया ऑफ सर्कल के। ठीक है, if the dimension of the rectangle are चौदह गुणा ग्यारह then circumference of the circle. देखो हमारे को रेक्टेंगल का एरिया का फार्मूला पता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ तुम्हारे को दी है चौदह गुणा ग्यारह, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल की जगह लिख दो चौदह गुणा ग्यारह, और ये किसके बराबर है, एरिया ऑफ सर्कल के बराबर है, दोनों का एरिया सेम ही है। तो ग्यारह गुणा चौदह करेंगे तो आ जाएगा आपके पास एक सौ चौवन। कितना आ जाएगा दोस्तों, एक सौ चौवन, एक सौ चौवन ये आ जाएगा एरिया ऑफ सर्कल। तो मतलब area of rectangle is equal to एक सौ चौवन is equal to area of circle, मतलब तीनों चीज़ें समान है आपस में, एक बराबर है। एरिया ऑफ रेक्टेंगल भी उतना ही है, एरिया ऑफ सर्कल भी उतना ही है। तो एरिया ऑफ सर्कल हमें पता लग गया कि कितना है, एरिया ऑफ सर्कल इज एक सौ चौवन। अब एक्चुअल में एरिया ऑफ सर्कल का जो फॉर्मूला है वो क्या है, पाई आर स्क्वायर। ठीक है, पाई आर स्क्वायर एक सौ चौवन। हमारे को यहाँ से आर की वैल्यू निकालनी है, सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, तो आर हमारे को चाहिए उसको लिए, तो आर निकाल रहे हैं हम यहाँ से। तो R square is equal to एक सौ चौवन बटा पाई। ठीक है, R square is equal to एक सौ चौवन बटा पाई था दोस्तों। पाई आपको पता है आर स्क्वायर एक सौ चौवन बाईस बटा सात, ये सात ऊपर चले जाएगा तो ये आ जाएगा इस तरीके से बाईस सात एक सौ चौवन, सात सात उनचास, तो ये आ गया R square is equal to उनचास, जहाँ से आपका आर आ गया सात। कितना आ गया दोस्तों, आर आ गया सात। आपका आर सात आ गया तो सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल निकालना आसान हो गया। सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, दो बाईस बटा सात, आर है आपके पास सात, सात से सात कट गया तो ये आ गया चौंतालीस दोस्तों, चौंतालीस सेंटीमीटर सी आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Two circle of radius five centimetre three centimetre intersect at two point and distance between their centre is चार centimetre, then length of the common chord will be. तो दोस्तों देखो दो सर्कल है, टू सर्कल ऑफ रेडियस, एक का रेडियस है पाँच सेंटीमीटर, देखो ये है एक सर्कल मान लो जिसका रेडियस है पाँच सेंटीमीटर, कितना है पाँच सेंटीमीटर, और तीन सेंट एक दूसरा सर्कल जिसका रेडियस है तीन सेंटीमीटर, और ये दोनों मिल रहे हैं दो पॉइंट पे, and two point intersect at two point. ठीक है, जो एक पॉइंट ये मान लो, इसको एम मान लो, इसको मान लो एन। तो रेडियस ऑफ सर्कल का मतलब है कि सेंटर से सर्कल के किसी भी, अगर किसी भी जगह आप टच करोगे तो वहाँ से उसका डिस्टेंस वो होगा। जैसे कि ये सेंटर है मान लो, इसको मान लो ए, और इस सर्कल का सेंटर को मान लो बी। अब यहाँ से इसको जब आप इस पॉइंट पे टच करोगे तब भी पाँच सेंटीमीटर होगा, किसी भी पॉइंट पे टच करोगे, यहाँ करोगे, यहाँ करोगे, यहाँ करोगे, कहीं भी तो पाँच सेंटीमीटर डिस्टेंस होगा। तो मान लो हमने यहाँ पे टच किया तो पाँच सेंटीमीटर, इस सेंटर से हमने यहाँ पे टच किया तो ये कितना है थ्री सेंटीमीटर। और इन्होंने बोला है कि डिस्टेंस बिटवीन their centre, तो इसका सेंटर ही है, इसका सेंटर ही, इनका बीच का डिस्टेंस कितना है चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर दोस्तों। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे एक चीज़ दिख रही होगी, length of the common chord बोला हमारे को निकालने को, लेंथ ऑफ कॉमन कॉर्ड। तो देखो ये है कॉमन कॉर्ड, जो इनके बीच कॉमन कॉर्ड है, ठीक है। तो ये है आपके बीच, इसके बीच कॉमन कॉर्ड, ये है इसके बीच, ये निकालनी है हमारे को, यहाँ से लेके यहाँ तक का लेंथ निकालनी है। तो अब बात करें हम कैसे निकालेंगे, तो देखो ये आपको एक ट्राइंगल बनती दिख रही है, ये आपको ट्राइंगल बनती दिख रही है जो मैंने ग्रीन में अंडरलाइन की, और इसकी आपको भुजा भी पता है, ये पाँच सेंटीमीटर है, एक तीन सेंटीमीटर है और एक चार सेंटीमीटर है। तो तीनों साइड पता है इस ट्राइंगल की आपको। तो इसका एरिया निकाल दो। एरिया कैसे निकालोगे, आप करोगे एरिया ऑफ, एरिया ऑफ, ठीक है। एरिया निकालने के लिए पहले तो आपको एस निकालना पड़ेगा जो हीरोन फॉर्मूले से, ठीक है। तो एस निकाल दो। एस क्या होता है, सारी साइड का सम। तो एक साइड है पाँच सेंटीमीटर, दूसरी है तीन सेंटीमीटर, चौथी है चार सेंटी, तीसरी है चार सेंटीमीटर, और डिवाइड कर दोगे दो से, पाँच और चार नौ और दो बा, तीन बारह, बारह बटा दो, तो यह जाएगा दो छिके बारह, ठीक है, छः सेंटीमीटर। तो आपका जो एस आ गया वो आ गया छः सेंटीमीटर दोस्तों, ठीक है। अब आपका आपको इसका हीरोन, हीरोन फॉर्मूला पता है एरिया निकालने का। एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या है, S, S minus A, S minus B, S minus C, ठीक है, ये हो जाता है इसका फॉर्मूला दोस्तों। तो एस आपके पास कितना है छः, ये है अंडर रूट के अंदर छः, छः माइनस ए, पहली भुजा है पाँच, तो ये आ गया एक, छः माइनस बी दूसरी भुज, छः माइनस दूसरी भुजा है चार, तो ये आ गया दो, तीसरी भुजा है तीन, तो छः माइनस तीन आ गया तीन, ठीक है। तो ये जो आपका एरिया निकला ये है छः और तीन दूना छः, छिका छिका छः, छिका छिका छत्तीस, अंडर रूट छत्तीस कितना होता है छः होता है। तो आपका एरिया ऑफ इस ट्रायंगल का जो एरिया आ गया दोस्तों ये आ गया आपका छः सेंटीमीटर, कितना आ गया छः सेंटीमीटर। तो मैं मिटा रहा हूँ, देखो अब मैं आपको आगे देखिए कितना इजी है ये क्वेश्चन मैंने कर इसमें इस तरीके से। तो आपके पास एरिया आ गया, एरिया आ गया दोस्तों छः सेंटीमीटर, ठीक है। और आपको क्या बोला है, आपको बोला है निकालने को ये कॉर्ड जो नीले में है। और दोस्तों ये क्या होगी इसकी, ये होगी इस ट्राइंगल की हाइट, क्या होगी, इतना सा भाग हो गया हाइट। तो अगर मैं बोलूँ कि जब आप ये निकाल दो पहले, ठीक है, एक हाफ निकाल दो इसका, तो कैसे निकालोगे, एरिया का दूसरा फॉर्मूला भी होता है जो होता है one upon two base into height. तो एरिया के जगह फॉर्मूला लिख दो one upon two base One upon two base into height is equal to कितना है ये, छः सेंटीमीटर हमारे पास एरिया है। हाफ बेस कितना है, चार, बेस तो दोस्तों इससे ट्राइंगल का भी, भी चार ही है, हाइट हमें निकालनी है इज इक्वल टू छः, हाइट इज इक्वल दो दूनी चार एक काट देंगे, हाइट इज इक्वल टू छः बाय दो, दो तीन छः, तो हाइट आ गई तीन। हाइट कितनी आ गई दोस्तों, तीन, मतलब जो ये जो ये है जो ये है ये आ गया आपका तीन सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों। और जब दोस्तों ये जब आप इस, इस वाले पॉइंट से देखिए, जब आप इस वाले पॉइंट से यहाँ पे रेखा मिलाएंगे और इस वाले पॉइंट से यहाँ पे मिलाएंगे, इसको भी ब्लू में इसको भी ग्रीन में ले लेते हैं, जब आप इस पॉइंट से यहाँ पे रेखा मिलाएंगे और इससे यहाँ मिलाएंगे तो देखो इसका जब ये पाँच सेंटीमीटर होगा, ये भी तीन सेंटीमीटर होगा, तो मतलब ये भी सेम ही और इसका भी बेस चार ही होगा, तो मतलब ये भी सेम ट्राइंगल बन जाएगी, सेम इसकी साइड्स की ट्राइंगल बन जाएगी। तो मतलब इसका मतलब हो गया दोस्तों जितनी ही हाइट इस वाले की है उतनी ही हाइट इस वाले की है, तो ये भी तीन सेंटीमीटर है, नीचे वाले भी मतलब तीन सेंटीमीटर है। तो जब दोनों को प्लस कर दोगे आप तो ये आ जाएगा छः सेंटीमीटर, कितना जाएगा छः सेंटीमीटर। और आप यही पूरी कॉर्ड आपको निकालने को बोली थी जो आ गया आपके पास छः सेंटीमीटर, मतलब एम एन, ये एम था ये एम था, एम एन आ गया आपका छः सेंटीमीटर। तो इस तरीके से भी हम ये क्वेश्चन कर सकते हैं जो आ जाएगा आपका छः सेंटीमीटर आंसर, ठीक है, छः सेंटीमीटर जो ए आंसर है, ठीक है। एक तरीका ये हो गया दोस्तों, और दूसरा तरीका देखिए, दूसरा तरीका क्या है, अब कैसे कर सकते हैं आप। देखो दूसरा तरीका समझने वाला तरीका है, अंडरस्टैंड करने वाला तरीका है। देखो ये एक सर्कल है, ये मान लो एक सर्कल है, ये दूसरा सर्कल है, ठीक है, ये दूसरा सर्कल है, इसका, ठीक है, इसकी है ये, ये बोला है इन्होंने चार है, ये बोल रहे हैं चार, ये है पाँच, ठीक है, ये है, ये है तीन। तो दोस्तों समझने वाली बात है कि ये पाइथागोरस ट्रिपलेट है, पाइथागोरस ट्रिपलेट है, ये पाँच सेंटीमीटर है, तीन सेंटीमीटर है, चार सेंटीमीटर है। और पाइथागोरस ट्रिपलेट हमेशा कहाँ लगती है, कैसे ट्रायंगल पे लगती है, राइट एंगल ट्रायंगल पे लगती है। तो यहाँ से हमें एक बात क्लियर हो गई दोस्तों कि क्या है, ये जो है ये राइट एंगल ट्रायंगल है। एक्चुअल में जो हम शेप एंगल बना रहे हैं, जो हमें शेप बना रहे हैं कैसे बनेगी, क्योंकि पाइथागोरस ट्रिपलेट है, पाँच तीन चार आपस में पाइथागोरस ट्रिपलेट है, और किसी भी ट्रायंगल में पाइथागोरस ट्रिपलेट वहीं लगती है जहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल हो। तो एक्चुअल में जो ये शेप है ये किस तरीके से है, कुछ इस तरीके से है दोस्तों, ठीक है। जो इस वा, जो ये वाला ट्रायंगल है आपका, जो ये वाला आपका सर्कल है, जो ये वाला सर्कल है, इसका सेंटर एक्चुअल में यही है, ठीक है। इस तरीके से जो कोड का सेंटर है, जो ये, ये है, यही इसका सेंटर है, ठीक है, यही इस जो इस, जो ये है इसका सेंटर ये सेम है, तो ये इस तरीके से, ये पाँच है, ये तीन है और ये कितना है, चार है, इस तरीके से। समझने वाली बात है दोस्तों कि इसका सेंटर ये एक्चुअल में शेप इस तरीके से है, ये जो ट्रायंगल बीच में बन रही है ये इस तरीके से बन रही है, कुछ राइट एंगल पर, ये नब्बे डिग्री पर बन रही है। आशा करता हूँ आपको बात समझ आ रही है कि ये नब्बे डिग्री पर बन रही है। तो यहाँ से आप सीधा ही निकाल सकते थे कि आपको पता है पाइथागोरस ट्रिपलेट तो one upon two base into height, तो वन अपॉन टू, ठीक है। तो आपको पता है कि जो इसकी हाइट है, ठीक है, एरिया तो निकालने को ही नहीं बोला मेरे को, तो ए बोलने लगा, तो ये आपको सीधा लग जाएगा पता है कि जो इसकी हाइट है, ठीक है, वही क्या है इसकी है, ये तीन और ये भी इसके बराबर है तीन, तो तीन और तीन छः, तो डायरेक्ट आप यहाँ से बोल सकते थे छः सेंटीमीटर। अगर आपको फास्ट करना होता, अगर आपको पता है कि पाइथागोरस ट्रिपलेट है तो आपके लिए कुछ भी नहीं है क्वेश्चन, क्योंकि तब आपको सीधा पता लग रहा है कि इसका देखिए ये सेंटर क्या है, ये बीच में आ रहा है, तो ये हाइट तीन सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक है। तो ये समझने वाला बात है दोस्तों। आगे चलते हैं, छः क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। रेडियस ऑफ व्हील इज इक्कीस centimetre, how many revolutions it will make in travelling नौ सौ चौबीस मीटर। तो देखो दोस्तों एक सर्कल है, ठीक है, तो जैसे ही मान लो एक सर्कल है, ठीक है, अगर हम इस सर्कल को दोस्तों कोई भी आप पहिया ले लो, कोई भी आप टायर ले लो, उसको आप बीच से काट दो और उसको सीधा कर दो, इस तरीके से एक लाइन पे सीधा कर दो, उसको मोड़ के उसको बिल्कुल सीधा कर दो प्लेट, तो क्या है वो उसका सरकमफ्रेंस है, वो उतना डिस्टेंस ट्रैवल करता है एक बार घूमने पर, ठीक है। तो हमने क्या करेंगे, हम इस सर्कल का एक बार घूमने पर एक कितना डिस्टेंस ट्रैवल करता है वो निकालेंगे, और वो होता है इसका सरकमफ्रेंस। तो हम सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल निकाल देंगे। सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, दो गुणा बाईस बटा सात गुणा आर. आर कितना है दोस्तों, आर होता है रेडियस ऑफ व्हील, आर कितना है इक्कीस, ठीक है। तो सात त्याम इक्कीस, तीन आ गया, बाईस दूना चौंतालीस गुणा तीन, ये आ जाता है एक सौ बत्तीस, ठीक है, ये आ गया एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर। परंतु जो हमारे को डिस्टेंस दिया है वो नौ सौ चौबीस मीटर दिया है, मीटर में दिया है तो एक सौ बत्तीस को मीटर में कन्वर्ट कर दो, तो हम इसको डिवाइड कर देंगे सौ से, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो ये आ गया सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल आ गया इन मीटर, एक सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल आ गया मीटर में एक सौ बत्तीस बाय सौ, ठीक है, ये आ गया मीटर में, ठीक है दोस्तों। यहाँ से मैं ये बात समझ आई। और टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल करना है उसको नौ सौ चौबीस, तो नौ सौ चौबीस को डिवाइड कर दो सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल से, ठीक है, जितना एक टायर जितना एक बारी में घूम पर डिस्टेंस कंप्लीट कर रहा है, तो एक बारी में घूम, एक बारी में जब टायर घूमता है तो वो कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है, एक सौ बत्तीस बाय सौ, एक सौ बत्तीस सौ चले जाएगा ऊपर को, एक सौ बत्तीस सात नौ सौ चौबीस, सात गुणा सौ करोगे सात सौ, तो ये कितना चक्कर में करेगा, सात सौ चक्कर में करेगा दोस्तों, सी आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Number of circle that can be drawn through three non collinear point is कितना करता है, ए वन, ठीक है, एक ही सर्कल हम ड्रॉ कर सकते हैं।
यदि वृत्त की त्रिज्या फाइव सेंटीमीटर की बढ़ोतरी की जाए तो इसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो दोस्तों इसके मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, शॉर्ट भी बताऊंगा और पूरा भी बताऊंगा। देखो एक तो आप इस फॉर्मूले को याद कर लीजिए, अगर आपको इस तरह से बोल रहा है क्वेश्चन कि एक रेडियस ऑफ सर्कल है इज इंक्रीज्ड बाय, अगर मतलब फाइव की जगह दस दे दे रहा है, पंद्रह दे दे रहा है, पच्चीस दे रहा है, कितना भी दे दे रहा है, radius of circle is increased by five percent, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, कितना भी दे रहा है, तो आपने क्या करना है, आपने एक फार्मूला याद रख लीजिए, एक्स स्क्वेयर बाय सौ प्लस टू एक्स परसेंट, ठीक है। जो एक्स की जगह आप परसेंट भर दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा। कैसे, एक्स जैसे पाँच परसेंट बोला है तो पाँच पाँच एक्स की जगह पाँच भर दीजिए, पाँच पाँच पच्चीस बाय सौ प्लस टू एक्स, पाँच दूनी दस, तो ये आ गया दस, ठीक है, पच्चीस चौके सौ, तो ये आ गया एक बटा चार प्लस दस, ठीक है, तो एक बटा चार प्लस दस, तो ये आ गया चार एक प्लस चार एकम चार, चार दस चालीस, तो ये आ गया इकतालीस बटा चार। तो इकतालीस बटा चार जब आप इसको कुछ डिवाइड करोगे चार से तो आ जाता है दस पॉइंट पच्चीस, जो आपका आंसर है सी। बाकी अब बात करें इसकी पूरे प्रॉपर सॉल्यूशन की, तो वो क्या है दोस्तों, आप क्या करोगे, देखो आपने मान लिया, अपने से मान लीजिए कि एक रेडियस है सर्कल का, सर्कस का रेडियस मान लीजिए, आपने मान लिया रेडियस सौ सेंटीमीटर, एक सर्कल का रेडियस सौ सेंटीमीटर। अब उसमें पाँच परसेंट की वृद्धि हुई तो वो कितना हो जाएगा रेडियस उसका, सौ का पाँच परसेंट होता है पाँच, सौ का पाँच परसेंट होता है पाँच, तो ये हो जाएगा एक सौ पाँच, ठीक है, एक सौ पाँच, तो ये हो गया रेडियस एक सौ पाँच। अब देखो इस एरिया, तो एरिया निकाल दो, एरिया निकाल दो, तो एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर, तो यह जाएगा बाईस बटा सात, ठीक है, या आप मान लो पाई सौ का square, pi r square, तो आर होता है, आर है रेडियस सौ, तो पाई सौ का स्क्वायर आ गया एक का रेडियस, दूसरा जो बड़ा हुआ है उसका आ जाएगा पाई एक सौ पाँच का स्क्वायर, ठीक है, ये आ गया, इतना मान लो इतना हो गया। अब निकाल दो उनके बीच का डिफरेंस। देखो परसेंटेज कैसे निकालते हैं, इंक्रीज परसेंटेज निकालनी है कि उसके परसेंट एरिया में कितना इंक्रीज हुआ। देखो पहले सर्कल का एरिया ये है, दूसरे सर्कल का एरिया है, तो इनका निकाल दो कि इनके बीच का डिफरेंस कितना है। तो आप कैसे निकालोगे, पाई एक सौ पाँच का स्क्वायर माइनस पाई सौ का स्क्वायर, तो पाई कॉमन ले लो, एक सौ पाँच का स्क्वायर। देखो दोस्तों एक सौ पाँच का स्क्वायर कितना आएगा, पहले आपको ये पता होना चाहिए, ये आएगा आपके पास ग्यारह जीरो पच्चीस, कितना आ जाएगा ग्यारह जीरो पच्चीस, ग्यारह हज़ार पच्चीस माइनस पाई कॉमन ले लिया हमने बाहर, तो ये तो पाई बाहर आ गया, और सौ का जाता है दस हज़ार, ठीक है, ग्यारह जीरो पच्चीस माइनस दस हज़ार, तो ये आ गया आपके पास एक हज़ार पच्चीस। कितना आ गया दोस्तों, एक हज़ार पच्चीस आ गया। कितना आ गया, एक हज़ार पच्चीस पाई। तो ये आ गया डिफरेंस, कि एरिया डिफरेंस, एरिया में कितना डिफरेंस आया, डिफरेंस इंक्रीज्ड एरिया आ गया। ये क्या आ गया, increased area, increased area, increased area कितना आ गया दोस्तों, एक हज़ार पच्चीस पाई आ गया, एक हज़ार पच्चीस पाई आ गया, ठीक है। अब परसेंटेज निकालनी है कि कितना इंक्रीज, कितना परसेंट इंक्रीज हुआ। तो परसेंटेज में मैंने क्या फॉर्म, अगर आपने परसेंटेज वाली वीडियो नहीं देखी तो वो जाके देख लीजिए पहले। तो कितना परसेंट इंक्रीज हुआ, देखो पहले तो इंक्रीज परसेंटेज लिख दो ऊपर एक हज़ार पच्चीस पाई। जो आपका ओरिजिनल थी, ओरिजिनल कितना था, सौ पाई था, ओरिजिनल जो एरिया था सौ पाई था। एक सौ पाँच पाई तो बढ़ाने के बाद हुआ था, ओरिजिनल कितना था, सौ पाई था। और गुणा कर दोगे आप परसेंटेज निकालने के लिए सौ से, इस पाई से ये पाई कट गया, ठीक है। अ, अच्छा सॉरी, ये जो आपका है एरिया, एरिया कैसे आएगा, ये था सौ square pi, pi R square था तो सौ स्क्वायर पाई आ गया और ये आ गया सौ। अब आप क्या करोगे, अ, जो एक स्क्वायर से ए सौ कट गया तो नीचे बच गया सौ पाई, ठीक है, पाई से पाई कट गया तो नीचे बच गया सिर्फ सौ। तो जब आप इसकी जीरो लगा दो ऊपर तो ये आएगा दस पॉइंट पच्चीस, क्या आ गया दस पॉइंट पच्चीस, जो आपका सी आंसर आ गया। तो दोस्तों मैंने आपको दोनों तरीकों से बता दिया, जैसा आपको अच्छा लगे वैसे कीजिए। अब आ जाता है chord of circle if radius दस ten centimetre subtended a right angle at its centre the length of the chord. देखो ये क्या बोल रहा है, कोई ऐसा सर्कल है, ठीक है, और इसका क्या है रेडियस है दस सेंटीमीटर, यहाँ को दस सेंटीमीटर है, यहाँ को दस सेंटीमीटर, तो बोल रहा है इसकी कॉर्ड कितनी आएगी, है इस कॉर्ड की लेंथ क्या है। तो आपको देखो यहाँ क्या है, सिंपल सी बात है, ए दस सेंटीमीटर है, ए दस सेंटीमीटर है, तो आप इसको क्या है, इसको नब्बे डिग्री पे बना, ये है, ये दस सेंटीमीटर है, ये दस सेंटीमीटर है, हर जगह को दस है, तो मान लीजिए नब्बे सेंटी नब्बे पे है ये, ठीक है। तो आप कहीं को भी निकाल सकते हैं, कहीं को भी कर सकते हैं, लेंथ निकालनी है बीच की। तो आप क्या करेंगे इसमें, आप निकाल लगा देंगे इसमें दोस्तों टेन का पाइथागोरस लगा दीजिए, तो आ जाएगा टेन का स्क्वायर प्लस टेन का स्क्वायर, ठीक है, तो आ जाएगा आपके पास सौ, सौ प्लस सौ दो सौ, ठीक है, कितना आ जाएगा सौ प्लस सौ दो सौ। तो ये हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर यहाँ पे अंडर रूट ले लेंगे दोनों साइड, तो ये आ जाएगा आपका दस अंडर रूट दो, दस अंडर रूट दो। क्यों? क्योंकि देखो जैसे जो अंडर रूट के अंदर होता है इसको आप तोड़ के लिख सकते हैं सौ गुणा दो, दो सौ को लिख सकते हैं इस तरह, सौ का अंडर रूट, रूट होता है दस और टू ऐसे ही रह जाएगा, तो टेन अंडर रूट टू, तो ये तो क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। If the area of circle two eight two six centimetre square then the radius of circle is, तो रेडियस ऑफ सर्कल बताओ। तो area of circle two eight two six centimetre है दोस्तों। Area of, area of circle है 2826, और एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला क्या होता है, pi R square, 2826। अब आपको पता है आर स्क्वायर को इधर रहने दो, 2826, बाईस, पाई को नीचे ले जाओ, पाई को लिख सकते हैं बाईस बटा सात, बाईस ऐसे ही सात चले जाएगा ऊपर। तो बाईस को जब आप इससे काटेंगे तो ये आ जाएगा एक सौ अट्ठाईस के आसपास। एक सौ अट्ठाईस गुणा सात करेंगे दोस्तों तो अप्रॉक्सीमेट में आ जाएगा नौ सौ के आसपास, ठीक है। तो इसमें हम अप्रॉक्सीमेट में ही चल रहे हैं, वरना क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। आर स्क्वायर आ जाएगा नौ सौ, तो आर आ जाएगा आपका तीन सौ, तीस सॉरी, ठीक है। आर का जो नौ सौ का जो रूट होता है वो तीस होता है, तो आर रेडियस आपके पास तीस आ गया दोस्तों, जो है बी आंसर। अगले क्वेश्चन की तरफ, अगर एक पहिया अ व्हील मेक तीन सौ साठ रिवॉल्यूशंस मतलब प्रक्रम कर घूमता है तीन सौ साठ बार in one minute, through how many radius radian does it turn in one second. बहुत सिंपल क्वेश्चन दोस्तों। एक व्हील मेक तीन सौ साठ, देखो एक जो पहिया है वो तीन सौ साठ बार घूमता है एक मिनट में, तो ये पूछ रहा है कि वो एक सेकंड में कितना घूमेगा, ठीक है, रेडियन में पूछ रहा है। देखो कैसे करोगे, पहली बात एक मिनट पे कितना घूम रहा है, तीन सौ साठ बार घूम रहा है पहिया, मतलब साठ, अ, सेकंड में कितनी बार घूम रहा है, तीन सौ साठ बार घूम रहा है, मतलब एक सेकंड में कितनी बार घूम रहा है, तो साठ को नीचे ले जाओ उसके, तो तीन सौ साठ बाय साठ, जीरो छिका छिका छत्तीस, तो एक सेकंड में छः बार घूम रहा है। एक सेकंड में कितनी बार घूम रहा है, छः बार घूम रहा है, ठीक है दोस्तों। तो इन्होंने पूछा है, अ, तो, अ, how many radian does it turn in one second. तो देखो दोस्तों, जब भी पहिया एक बार घूमता है, जैसे ये पहिया होता है तीन सौ साठ डिग्री का एंगल होता है पहिया, तो भैया जब एक बार घूमता है तो कितना रेडियन घूमता है, तीन सौ साठ में एंगल में घूमता है, पूरा पूरा तीन सौ साठ गोल घूमता है। तो रेडियन में इसको कैसे लिख सकते हैं, टू पाई, पाई होता है एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी दो से गुणा करोगे तीन सौ साठ ही बन जाएगा, तो टू पाई लिख सकते हो रेडियन में, ठीक है। तो एक बार जब घूमता है पहिया तो कितनी बार कि, कितना रेडियन घूमता है, तीन सौ साठ रेडियन घूमता है, ठीक है, मतलब दो, दो पाई घूमता है जब एक, एक पहिए एक चक्कर लगा एक बार घूमता है तो टू पाई घूमता है, मतलब तो टू पाई की गुणा कर दोगे आप छः से, तो आ जाएगा बारह पाई, बारह पाई, तो मतलब वो क्या है, एक सेकंड में बारह पाई रेडियन घूमता है, तो ये आ जाएगा आपका बारह pi A C answer. If the radius of two circle is two ratio three then the ratio of their circumference. देखो दोस्तों इस क्वेश्चन का मैं सीधा आंसर बताता हूँ आपको। रेशो अगर रेडियस रेडी, रेडियस, रेडियस, रेडियस होता है जो सर्कल का, उसका रेशो दो रेशो तीन है, then the ratio of their circumference भी उसी रेशो में होगा। जिस रेशो में रेडियस होगा उसी रेशो में सरकमफ्रेंस होगा। चाहे क्वेश्चन फाइव, अ, तीन रेशो पाँच आ जाए, चार रेशो तीन आ जाए, जिस रेशो में सर रेडियस होता है उसी रेशो में सरकमफ्रेंस होता है उसका। तो ये हमेशा उसी वही आंसर आएगा। इस डायरेक्ट वही जो रेडियस का सरकमफ्रेंस रेशो होगा वही आपका सरकमफ्रेंस का भी रेशो होगा। तो two ratio three. The diameter of each wheel of car is 80 centimetre. If the speed of the car is 66 kilometre per hour then how many revolutions will it revolve, how many revolutions revolutions will it will make in 60 minute. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोलता है कि the diameter of each wheel of car is 80 centimetre. ठीक है, डायमीटर है जो कार का पहिए का वो है 80 centimetre. If the speed of car छियासठ किलोमीटर पर घंटा हो गई तो ये कितने चक्कर लगाएगा 10 मिनट में। तो देखते हैं क्वेश्चन। तो पहले देखो आप डायमीटर को पहले आप कन्वर्ट कर दो, डायमीटर ऑफ जो जो कार है दोस्तों, ठीक है, पहले आप इसे कन्वर्ट कर दो, ये है सेंटीमीटर में, तो आप जो सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल निकालोगे उसको निकालोगे आप पहले किस में निकालोगे दोस्तों, मीटर में। ठीक है, उससे हमें क्या फ़ायदा होगा, मीटर में निकाल दो चाहे किलोमीटर में निकाल दो, किलोमीटर में निकालेंगे क्योंकि हमारे पास छियासठ किलोमीटर पर आवर दिया है, तो यहाँ किलोमीटर में दिया है तो हम किलोमीटर में ही इसे कन्वर्ट कर देंगे। क्यों? क्योंकि उससे हमें फ़ायदा ये होगा कि हमें जो इसकी यूनिट है उसमें फ़र्क नहीं आएगा, जिससे हम इजीली इसे क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो देखो रेडियस है, अगर डायमीटर 80 है तो रेडियस हो जाएगा 40, डायमीटर का आधा होता है रेडियस 40। ठीक है, अब इस रेडियस को इसको कन्वर्ट कर दो आप आ, किलोमीटर में, तो एक अगर ये अभी सेंटीमीटर में है तो इसको मीटर में चेंज करो पहले, तो आपको डिवाइड करना पड़ेगा 100 से। अब ये मीटर में कन्वर्ट हो गया, अब मीटर से इसको किलोमीटर में चेंज कर दो तो आपको फिर से डिवाइड करना पड़ेगा 1000 से। ठीक है, तो ये आ गया आपके पास रेडियस आ गया, ये किस में आया, किलोमीटर में आ गया दोस्तों। स्पीड है, स्पीड बोला है इन्होंने छियासठ किलोमीटर, ठीक है, स्पीड है छियासठ किलोमीटर। हमें निकालना है कि इसका जो इसने 10 मिनट में कितने चक्कर लगाए, ठीक है, दस, दस मिनट में। तो हम क्या करेंगे, एक, एक घंटे में कितना घूम रहा है, छियासठ किलोमीटर घूम रहा है। 66 किलोमीटर पर आवर का मतलब होता है कि ये वन आवर में, ये वन आवर में ये कितना घूम रहा है, छियासठ किलोमीटर घूम रहा है। मतलब 60 मिनट में ये कितना घूम रहा है दोस्तों, छियासठ किलोमीटर घूम रहा है। तो ये एक मिनट में कितना घूमेगा, 60 को ले जाओ उसके नीचे, छियासठ बाय साठ। और 10 मिनट में कितना घूमेगा, 10 मिनट बोला मैं, तो 10 मिनट 10 से गुणा कर दो उसमें, तो छियासठ बटा साठ गुणा दस, ठीक है, दस, तो दस छः के साठ, छः छः ग्यारह छियासठ, तो आ गया ग्यारह। तो दस मिनट, मिनट में कितना घूमेगा, ये ग्यारह किलोमीटर घूमेगा दोस्तों। कितना घूमेगा दस मिनट में, ये ग्यारह किलोमीटर घूमेगा। तो अब देखो कि कितने चक्कर, कितने चक्कर लगाएगा दस मिनट में, तो ग्यारह किलोमीटर है ये टोटल डिस्टेंस जितना इसको ट्रैवल करना है, और हम इसको डिवाइड कर देंगे। देखो टोटल है ग्यारह किलोमीटर जितना इसको डिस्टेंस ट्रैवल करना है पहिए को, और टोटल जो इसका सरकमफ्रेंस है, जो इस पहिए का जो सरकमफ्रेंस है, ठीक है, तो सरकमफ्रेंस क्या है पहिए का, सरकमफ्रेंस का फार्मूला क्या होता है, टू पाई, पाई कितना है बाई बटा सात, आर, आर क्या था हमारे पास, आर था हमारे पास दोस्तों चालीस डिवाइड बाय सौ गुणा एक हज़ार, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ से, इसको ऊपर ले जाओ, जो ऊपर ले जाने वाली चीज़ है, तो ये आ जाएगा आपका ग्यारह दो गुणा बाईस गुणा चालीस, ये चले जाएगा ऊपर, सात ऊपर चले जाएगा, और यहाँ से सौ और एक हज़ार भी ऊपर चले जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। अब काट दो, जैसे कि जो काट कटने वाली चीज़ है वो काट सकते हैं आप यहाँ से, जैसे कि आप काट दो, बाईस से कुछ कट रहा है तो देखो ग्यारह दूना बाईस, दो आ गया, और दो से एक आठ दो, ठीक है, ये आ गया आपके पास पाँच सौ, ये ख़त्म हो गया आपके पास। यहाँ दो से एक आठ दो, तो ये आ गया दो सौ पचास, इस जीरो से ये जीरो काट दो, और दो से इसे फिर से काट दो आ गया, ये आ गया आपके पास दो एकम दो, दो दूनी चार, और दो पाँच दस, एक सौ पच्चीस, ठीक है, दो से एक आठ दो, दो पाँच पाँच आ गया, ठीक है। जो अब आपके पास क्या बच गया, आपके पास बच गया एक सौ पच्चीस बच गया, एक सात बच गया, एक बच गया पाँच, ठीक है। तो जो एक सौ पच्चीस बच गया, एक बच गया आपके पास पाँच, एक बच गया आपके पास सात, ठीक है, यही बचा था लगभग कुछ दो सौ पचास, तो दो सौ पचास, दो सौ पचास आ जाएगा आपके पास पाँच सौ, ठीक है। एक सौ पच्चीस की गुणा कर दो आप पाँच से, पाँच सात पैंतीस, एक सौ पच्चीस की गुणा कर दो आप पैंतीस से, पाँच पाँच पच्चीस, दो, पाँच दूना दस, दो बारह, पाँच एकम पाँच छः, छः सौ पच्चीस, तीन पाँच तीन पंद्रह, एक, तीन दूना छः एक सात, तीन एकम तीन, तो आ गया पाँच सात छः छः बारह तेरह एक चार, तो आ गया तैंतालीस पचहत्तर। कितना आ गया दोस्तों, तैंतालीस पचहत्तर आ गया, तैंतालीस पचहत्तर आपका आंसर आ गया डी। आशा करता हूँ क्वेश्चन समझ आया होगा। A wheel cover ठीक है। A vehicle cover a distance तैंतालीस पॉइंट दो kilometre in two point four litre of petrol, how much distance will it cover in one litre. तो सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर 2.4 लीटर में ये कर रहा है डिस्टेंस, 2.4 लीटर में कर रहा है तैंतालीस पॉइंट दो, तो एक लीटर में कितना करेगा, तो 2.4 को नीचे ले जाओ, ठीक है, एक लीटर तैंतालीस पॉइंट दो, दो पॉइंट चार को नीचे ले जाओ, ठीक है, दशमलव से दशमलव कट जाएगा क्योंकि ये दस दस उतरेंगे तो कट जाएंगे, तो ये आ जाएगा इसको काट के चौबीस, ये कट जाएगा आपका चौबीस से दो सौ तैंतालीस कट, दो सौ बैतालीस कट जाएगा अठारह पे, तो ये आ जाएगा अठारह किलोमीटर, तो एक लीटर पे ये चलेगी अठारह किलोमीटर। इतना इजी क्वेश्चन था। How many time a wheel of radius अट्ठाईस centimetre must rotate to go तीन सौ बावन मीटर। अच्छा जी, क्वेश्चन बहुत अच्छा है ये भी कि how many time a wheel of radius अट्ठाईस centimetre must rotate to go तीन सौ बावन मीटर। हाँ, तो रेडियस है किसी पहिए का, ये पहिया है कोई, इसका रेडियस है अट्ठाईस सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं कि दो तीन सौ बावन मीटर जाने के लिए ये कितने चक्कर मारेंगे, कितने टाइम घूमेगा पहिया। तो उसके लिए देखो हमें सरकमफ्रेंस निकालना पड़ेगा, जैसे हर क्वेश्चन में निकालते हैं। ये मीटर में है तो इसका रेडियस को भी मीटर में कर देंगे पहले, तो अट्ठाईस सेंटीमीटर है, मीटर में कन्वर्ट करने को डिवाइड कर देंगे सौ से, तो ये हो गया आर रेडियस आ गया अट्ठाईस बाय सौ मीटर। सरकमफ्रेंस निकाल देंगे, सरकमफ्रेंस आ जाएगा two pi R, two pi क्या है बाई बटा सात, आर आर निकाला हमने अट्ठाईस बटा सौ, सात चौके अट्ठाईस, चार आ गया, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा काट, अगर आप इसको काटना चाहते हैं तो काट दीजिए, नहीं भी काटेंगे अभी तो आगे जाके हम इसे काट सकते हैं, तो अभी नहीं काटना चाहे तो अभी रहने दीजिए, इसे ऐसे रहने दीजिए बटा सौ। तो ये आ गया आपके पास सरकमफ्रेंस ऑफ circle, ठीक है, सरकमफ्रेंस ऑफ circle आ गया। अब देखो सरकमफ्रेंस ऑफ circle आ गया हमारे पास दो गुणा बाई बटा सात गुणा अट्ठाईस बटा सौ, ठीक है। और इसका जो कितना जाना है, हमें डिस्टेंस कितना करना है, तीन सौ बावन मीटर, तो हमें क्या करना पड़ेगा, तीन सौ बावन मीटर से डिवाइड करना पड़ेगा सरकमफ्रेंस ऑफ circle को। तो सरकमफ्रेंस ऑफ circle दो बट गुणा बाईस बटा सात अट्ठाईस बटा सौ, तो सात और सौ, सौ और सात ऊपर चला जाएगा, ऊपर को सौ इंटू सात इस तरीके से। तो इसे काटो, सात चौके अट्ठाईस, चार आ गया। जो ये बाईस है ये कट जाएगा बाईस सोलह से, और क्या बचा आपके पास, सोलह, सौ, उस सोलह गुणा सौ कर दो, ये आ गया सोलह सौ, चार दूनी आठ, तो आठ दूनी सोलह, दो, तो ये आ जाएगा आपके पास दो सौ। तो कितने रोटेशन करने पड़ेंगे, दो सौ रोटेशन करने पड़ेंगे, ए आंसर दोस्तों। अगला क्वेश्चन, यही क्वेश्चन है सेम रिपीटेड क्वेश्चन, आगे चलते हैं। A wheel of motorcycle travel 440 metre distance in 1000 revolution, what will be its diameter. अच्छा डायमीटर पूछा है दोस्तों, सिंपल सा क्वेश्चन है। फिर से क्या करेंगे इसमें, अगर एक गाड़ी है वो 440 मीटर डिस्टेंस 1000 बार घूमने, 1000 उसका जो पहिया है 1000 बार घूम रहा है, तब वो कितना डिस्टेंस कवर कर रही है, 440 मीटर कर रही है। तो what will be its diameter, तो उसका डायमीटर क्या होगा। तो हम क्या करेंगे इसमें, अगर 1000 बार घूमने पर वो 440 मीटर ट्रैवल कर रही है तो एक बार घूमने पर वो कितना करेगी, 440 डिवाइड बाय 1000, ठीक है। एक एक बार घूमने पर वो इतना डिस्टेंस कवर करेगी, ये 440 बाय 1000 मीटर, ठीक है। तो एक बार जब वो घूम रही है तो इसका मतलब क्या है, जब एक बार को घूम रही है तो वो क्या है, इसका सरकमफ्रेंस है, ठीक है। एक बार जब सर्कल घूम रहा है वो जितना डिस्टेंस कवर कर रहा है वो उसका सरकमफ्रेंस है, क्योंकि जब ये पहिया एक, एक बार घूम रहा है तो ये पूरा जो ये वाला पूरा ये क्षेत्र, ये पूरा चीज़ लग रही है उसमें आपकी ज़मीन में, तो जो वो आ रहा है वो क्या आ रहा है आपका सरकमफ्रेंस आ रहा है। तो ये टू पाई आर होता है आपका सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, इसको हम इक्वल रख लेंगे इसके, ठीक है। आर, आर की वैल्यू निकाल दो यहाँ से, 440 डिवाइड 1000 और टू पाई, नीचे चल जाएगा टू पाई, आर की वैल्यू यहाँ से निकल जाएगी। तो इसे मैं मिटाना पड़ेगा मुझे अब। आर क्या था हमारे पास, 440 1000 टू पाई, पाई की वैल्यू थी बाई, और सात चले जाएगा ऊपर इस तरीके से, बाईस दूना चौंतालीस, ये आ गया बीस, ठीक है। जीरो से जीरो काट गई, दो आ गया पचास, ठीक है। तो पचास दूना सौ, तो ये आ गया आपका सात बटा सौ, सात बटा सौ का मतलब है जीरो पॉइंट जीरो सात। ये आ गया आपके पास पहिए का रेडियस। डायमीटर बोला है हमें निकालने को, तो रेडियस का दो गुना होता है डायमीटर, तो डायमीटर आ जाएगा zero point one four, zero point one four, तो ये आ जाएगा आपका बी आंसर। तो यहाँ पे दोस्तों ये वीडियो समाप्त होती है। ये आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन अगर आप करना चाहें तो इन्हें कर सकते हैं, तो ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। कैसी लगी ये वीडियो आपको जरूर बताएं और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर कोई क्वेश्चन समझ नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, ठीक है, तो आपको उसका सॉल्यूशन कैसे ना कैसे हम प्रोवाइड करा देंगे दोस्तों। धन्यवाद। और हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ना भूलें दोस्तों। हमारा टेलीग्राम चैनल पे आपको फ्री पीडीएफ भी कई चीज़ों की मिल जाती है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया होगा, वहाँ से हमारा चैनल टेलीग्राम चैनल भी टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।